Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 4 EVS Arihant workbook का chapter9 changing families. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। Changing families, select the best option. Best option select करना है। Nimi has now got a, Nimi को कौन मिला? Baby sister, new toy, baby brother या न्यू मदर। तो कौन मिला? बेबी सिस्टर। ठीक है, इसमें टिक लगा देंगे। The number of people in Nimi's family are now. तो निमी के फैमिली में कितने लोग हैं? तो 4, 6, 5 या not noun. कितने हैं? तो 6 हैं, इसमें टिक लगा देंगे। Dash father has been promoted. तो किसके फादर प्रमोट हुए? तो निमीज, नाजलीज या, अ, टीजरिंग्स, नन ऑफ these. तो टीजरिंग्स, ठीक है, इसमें टिक लगाएंगे। उसके बाद है Teasring's father is going to work in another city because of his. तो दूसरे सिटी वो चले गए वर्क करने के लिए, किस कारण से? Transfer, promotion, both A and B या नाइदर ए not be. तो कौन सा होगा? बोथ ए एंड बी, उनका ट्रांसफ़र हो गया और प्रमोशन हो गया, दोनों ही, ठीक है। इसके बाद है Nazli's dash is getting married. अब देखिए किसका मैरिड, अ, किसका शादी हुआ था? तो younger brother, uncle, father's younger brother या एल्डर कज़न ब्रदर। तो इसका, ठीक है, नाजली के एल्डर कज़न ब्रदर का शादी हुआ था, इसमें टिक लगाएंगे। Write T for true and F for false statements. ठीक है, ट्रू के लिए टी का यूज़ करना है, फॉल्स के लिए एफ का यूज़ करना है। Teasring and his mother are going with his father to the new city. True, T लिखेंगे। Nazli is sad that her cousin brother is getting married and going away. False. Nimmi's baby sister was born at home. False. Teasring's mother and sister packed the luggage carefully. True. Nimmi's uncle is blind. True. ठीक है, तो इस तरह से आपको बताना है। इसके बाद है match the persons in column A with what is happening to them, activities in column B. अब देखिए यहाँ पर जो है ना एक्टिविटीज़ आपको दिखाना है, जो मैच करना है कॉलम ए और कॉलम बी। तो देखिए Nimmi is very excited. Nimmi क्या थी? बहुत ही एक्साइटेड थी। इसके साथ मैचिंग करेंगे। नाजली, तो नाजली का हो जाएगा F number. Nazli is happy to attend a marriage in the family. Teasring, तो टीजरिंग का हो जाएगा ये वाला, will have to attend another school. Nimi's mother, Nimi's mother का becomes a mother again. Nazli's elder cousin brother, इसका होगा गेट्स मैरिड, ठीक है। टिजरिंग्स फादर, तो गेट्स ट्रांसफर्ड, सी नंबर। तो इस तरह से आप मैचिंग करेंगे, ठीक है। उसके बाद है in Nimi's family tree shown below only Nimi's name is filled in. अब देखिए निमी के फैमिली का जो एक जो है ये दिया हुआ है फैमिली ट्री, वो नीचे दिया गया है जिसमें कि सिर्फ निमी का नाम दिया गया है, ठीक है। Fill in the numbered boxes with the names given on the side correctly. अब यहाँ पर आपको जो है ना साइड में आपको जो भी नंबर यहाँ पे दिया गया है आपको इसे अच्छे से दिखाना है, यहाँ पर लिखना है। तो देखिए Nimi's baby sister, Nimi's mother, grandmother, Nimi's uncle, Nimi's father, ठीक है। तो ये सारा है। तो हम यहाँ पे फर्स्ट में लिख देंगे ग्रैंड मदर, ठीक है, Nimi's uncle, Nimi's father, Nimi's mother और निमीज़ बेबी सिस्टर और निमी, ठीक है। One two three four five six, total six लोग हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें है very short answer type questions, answer in one word और वन सेंटेंस, एक वर्ड में या एक सेंटेंस में आपको जो है आंसर देना है। Why do many girls drop out of school as mentioned in the chapter. तो बहुत सारी जो लड़कियां हैं उन्होंने अपना स्कूल छोड़ दिया, तो क्यों छोड़ दिया? तो because they didn't get proper facilities and proper support, क्योंकि उन्हें प्रॉपर फैसिलिटी और प्रॉपर सपोर्ट नहीं मिला, ठीक है, इसलिए उन्होंने अपना स्कूल छोड़ दिया, ड्रॉप कर दिया, ठीक है। और बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, या स्कूल बहुत ज़्यादा दूर हो सकता है इसलिए छोड़ दिया, या आ, किसी की आ, शादी हो सकती है इसलिए स्कूल छोड़ दिया। बहुत सारे रीज़न से उन्होंने अपना स्कूल ड्रॉप कर दिया। What change occurred in Nimi's family, Nimi के फैमिली में क्या चेंजेस हुआ? तो in Nimi's family change happen due to the birth of the baby sister. उसके बेबी सिस्टर आने से उसके फैमिली में चेंज चेंजेस हुआ, ठीक है। Why was Tshering's father transferred? अब देखिए टीजरिंग के फादर का ट्रांसफ़र क्यों हुआ था? Tshering's fathers got a promotion and was transfer to a new town, क्योंकि उन्हें प्रमोशन मिला था इसलिए उनका ट्रांसफ़र हुआ। How has Nazli's family change? अब नाजली के फैमिली में कैसे चेंज हुआ, ठीक है, किस तरह से चेंज हुआ? तो due to the marriage of her elder cousin brother, उनके एल्डर कज़न ब्रदर के मैरिज होने से शादी हुआ, इसलिए उसका जो है ना फैमिली वो चेंज हुआ।
ठीक है, उसके बाद है Sushila who is going back to school after marriage belongs to which district. Sushila जो कि वो वापस अपनी शादी के बाद स्कूल जाने लगी, वापस स्कूल जाने लगी, तो वो किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती है, ठीक है। तो Sushila belongs to Ranga Reddy district, ठीक है, रंगा रेड्डी डिस्ट्रिक्ट से वो बिलोंग करती है। Short answer type question, answer in thirty to forty words. Why do married girls want to go back to finish school? Who helps them in this task? तो मैरिड गर्ल जो थी वो वापस स्कूल जाने लगी, ठीक है, तो उसमें उसका किसने हेल्प किया? Because वो क्यों स्कूल जाने लगी, ठीक है, ये पूछा जा रहा है कि वो वापस क्यों स्कूल जाने लगी। Because they want to stand on their feet, क्योंकि वो अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती थी, इसलिए वो वापस स्कूल जाने लगी। और इसमें उसका हेल्प किसने किया? पंचायत ने, ठीक है। उसके बाद है कि how Sushila got the help from the panchayat. तो पंचायत से सुशीला ने कैसे हेल्प लिया? The panchayat said that young children should play and study and not be married off. तो पंचायत ने कहा कि जो यंग चिल्ड्रन हैं वो सिर्फ खेलेंगे और पढ़ाई करेंगे और उनका शादी नहीं किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद है long answer type question, answer he answer in eighty to hundred words. What were the reasons for changes occurring in Nimmi, Tshering and Nazli's families? अब देखिए इसमें जो है ना पूछा जा रहा है कि आखिर जो ये चेंजेस हुआ इनके फैमिली में, इसका क्या रीज़न था, ठीक है। तो ये इन सारे की फैमिली का रीज़न बताना है। तो देखिए due to the birth of her baby sister, ठीक है, निमी के फैमिली में, due to transfer of his father to a new city, Tshering के फैमिली में, ठीक है, उसके फादर का ट्रांसफ़र हो गया, ठीक है, और due to the marriage of her elder cousin brother, तो ये नाजली के फैमिली में उसके एल्डर कज़न ब्रदर का शादी हुआ, इस कारण से ये सारे जो है ना फैमिली, फैमिली में चेंजेस हुए, ठीक है। उसके बाद है थिंक फाइंड एंड राइट, सोचना है, पता करना है और लिखना है। Fill in the table on celebration of important days, festivals by ticking the correct boxes. Only one box in each row is to be ticked, ठीक है, सारे में आपको सिर्फ एक ही जो है ना बॉक्स में टिक लगाना है। Name of day and festival, ठीक है। और यहाँ है normally celebrated at home with the family and friends, तो हम लोग इसे घर में सेलिब्रेट करते हैं फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड के साथ, या फिर normally celebrated in school with teachers and classmates, इसे हम स्कूल में या अपने क्लासमेट्स के साथ सेलिब्रेट करते हैं। May be celebrated at both places, तो ये जो है ना दोनों ही जगह में सेलिब्रेट करते हैं।
ठीक है, तो अब इसमें है जैसे कि न्यू ईयर्स डे, जो हम लोग न्यू ईयर्स पार्टी मनाते हैं तो वो हम किसके साथ सेलिब्रेट करते हैं, तो normally celebrated at home with the family and friends. तो हम अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ सेलिब्रेट करते हैं, तो इसमें टिक लगाएंगे। रिपब्लिक डे, तो ये हम स्कूल में सेलिब्रेट करते हैं। होली घर में करते हैं अपने फ्रेंड के साथ। ईद घर में अपने फ्रेंड के साथ करते हैं सेलिब्रेट। इंडिपेंडेंस डे, तो ये स्कूल में करते हैं। गांधी जयंती, तो ये घर में मनाते हैं या अगर स्कूल स्कूल तो बंद रहती है, ठीक है। तो और उसके बाद दिवाली है, तो दिवाली हम घर में ही मनाते हैं, ठीक है। गुरु नानक बर्थडे, तो ये हम दोनों ही जगह में, जैसे स्कूल में भी मनाते हैं, अपने घर में भी मनाते हैं, ठीक है। क्रिसमस, तो क्रिसमस घर में मनाते हैं, स्कूल में छुट्टी रहती है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसमें टिक लगाएंगे। उसके बाद है find out and write whether you have a joint family or a nuclear family, then draw a family tree of your present family. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि आपको जो है ना पता करना है कि आपके जो है ना जॉइंट फैमिली है या फिर न्यूक्लियर फैमिली है, ठीक है। दोनों ही फैमिली में आपका कौन सा फैमिली है, तो उसका आपको एक प्रेजेंट फैमिली ट्री जो है आपको ड्रॉ करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसे खुद ड्रॉ करेंगे अच्छे से, तो आप इसे खुद बनाइए। तो आपका चैप्टर workbook कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.